हेलो स्टूडेंट, स्वागत है एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Target Semester में। आज हम लोग फिर से कवर करने वाले हैं मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाले हैं। ठीक है, चूंकि आपका नज़दीक एग्जाम हो गया है तो इसीलिए हम ज़्यादा टाइम न लेते हुए डायरेक्ट हम लोग क्वेश्चन पे पहुंचते हैं। क्वेश्चन को डिटेल एक्सप्लेनेशन करेंगे ताकि आपको किसी भी प्रकार की समस्या ना हो, कॉन्सेप्ट पूरा बताया जाएगा ताकि आप क्वेश्चन को कंप्लीटली सॉल्व कर सकें। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जो कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए उसको हम लोग देखेंगे। ठीक है, सबसे पहला जो यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है, क्वेश्चन दे रखा है कि नंद वंश के संस्थापक कौन थे भाई? तो नंद वंश के जो संस्थापक थे वो है आपके ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सॉरी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा पद्म महापद्मानंद। ठीक है ना, ऑप्शन नंबर बी महापद्मानंद। महापद्मानंद जो है नंद वंश की स्थापना किए थे। इसके बाद आता है धनानंद, धनानंद, ठीक है ना, धनानंद आता है। धनानंद को हरा करके चंद्रगुप्त मौर्य ने, चंद्रगुप्त मौर्य ने, मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना कर दी थी। बाबू क्या किए थे? मौर्य वंश की स्थापना कर दी थी। ठीक है, चलिए यहां तक की चीजें मुझे लगता है आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अच्छा, ये देखिए अजात शत्रु और ये बिंबिसार, ये दोनों जो है हर्यक वंश से संबंधित है, हर्यक वंश से संबंधित है। ठीक है, बिंबिसार, बिंबिसार के बाद अजात शत्रु आ जाता है। ठीक है, तो ये दोनों याद रखना है, अगर वो भी पूछ देता है तो ठीक है, परेशान नहीं होना है आपको। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। कह रहा है कि चंद्रगुप्त मौर्य का गुरु कौन था भाई? तो ये भद्रबाहु था? नहीं। अश्वघोष था? नहीं। नारद था? नहीं। अच्छा ये एक मिनट, मनु था? नहीं। अच्छा, चंद्रगुप्त मौर्य की गुरु की अगर हम लोग बात करें तो वो पहले गुरु थे कौटिल्य, कौटिल्य थे। ठीक है ना, इन्होंने इसको शिक्षा दीक्षा दिया, ठीक है ना, लेकिन बाद में ये जो है जैन धर्म को स्वीकार कर लेते हैं। किसको? जैन धर्म को। जब जैन धर्म को स्वीकार कर लेते हैं तो वहां पे जो इनके गुरु थे वो भद्रबाहु थे। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा तब, ऑप्शन नंबर ए। इन्हीं इन्हीं ने इनको जैन धर्म की शिक्षा दी थी और जैन धर्म की जब शिक्षा दी थी तो इन्हीं के साथ ये कर्नाटक में चले गए थे। कहाँ पे? कर्नाटक में, कर्नाटक में। और कर्नाटक में एक जगह का नाम है श्रवण, श्रवण बेलगोला, श्रवण बेलगोला, श्रवण बेलगोला में चले जाते हैं। श्रवण बेलगोला में जा करके एक विधि होती है संलेखना विधि, संलेखना विधि, ठीक है ना। संलेखना विधि का मतलब होता है उपवास करते हुए अपने प्राण को त्याग देना। तो इसी विधि के द्वारा ये बेसिकली अपने प्राण को त्याग देते हैं और ये अजर अमर हो जाते हैं जैन धर्म के अनुसार। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए भद्रबाहु। क्या सही आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए भद्रबाहु। ठीक है, लेकिन अगर प्रथम गुरु पूछे तो आपका कौटिल्य हो जाएंगे, विष्णुगुप्त या फिर चाणक्य हो जाएंगे। ठीक है, चलिए देखिए यहाँ पे कह रहा है कि प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की है भाई? हरिसेन नामक व्यक्ति हैं, ऑप्शन नंबर बी, इन्होंने प्रयाग प्रशस्ति की रचना की है। और इस प्रयाग प्रशस्ति में है क्या? गुप्त वंश के बारे में जानकारी। गुप्त वंश के बारे में जो जानकारी हमें मिलती है वो प्रयाग प्रशस्ति से मिलती है। है कहाँ पे? चूंकि प्रयाग प्रशस्ति है तो इलाहाबाद में है। कहाँ पे है? इलाहाबाद में है, ठीक है ना। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये है क्योंकि इसी से ज्यादा से ज्यादा जानकारी गुप्त वंश के बारे में मिलती है। और हाँ, एक चीज और मैं आपको बता दूं कि जो गुप्त वंश है बेसिकली इसको हिंदू धर्म का हिंदू धर्म का हिंदू धर्म का धर्म का स्वर्ण काल भी कहा जाता है, स्वर्ण काल भी कहा जाता है। सोने के सबसे ज्यादा सिक्के, सोने के सिक्के सबसे ज्यादा गुप्त काल में ही बनवाए गए थे, गुप्त काल में ही बनवाए गए थे। सोने के सबसे शुद्ध सिक्के कुषाण काल में, कुषाण के शासनकाल में, कुषाण वंश के शासनकाल में यानी कनिष्क के शासनकाल में बनवाए गए थे, ठीक है। तो आपका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग हरिसेन आपका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हरिसेन, ठीक है ना। चलिए एक मिनट रुकिए जरा, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका तीन नंबर का, अच्छा तीन नंबर का तो हो गया, चौथे नंबर का क्वेश्चन देखना है। तो चलिए चौथे नंबर के क्वेश्चन पे पहुंचते हैं। चलिए क्वेश्चन कह रहा है कि किसके शासनकाल में, किसके शासनकाल में मेगस्थनीज भारत आया था? किसके शासनकाल में मेगस्थनीज आया था? During whose reigns the Megasthenes come in India. Chandragupta Maurya के शासनकाल में मेगस्थनीज भारत आया था। और मेगस्थनीज भारत में जब आया तो इंडिया, इंडिका नामक पुस्तक लिखा था। क्या लिखा था? इंडिका नामक पुस्तक, इंडिका। अच्छा, इंडिका वास्तविक, वास्तविक किताब मानी जाती है, वास्तविक, जैसे प्रूफ के आधार पर देखा जाए तो वास्तविक किताब ये मानी जाती है, वास्तविक किताब जो कि इंडिया के बारे में बताती है। और इन्होंने इंडिया को उस समय इंडिया के लोगों को सात पार्ट्स में डिवाइड किया था। कितने पार्ट्स में? सात पार्ट्स में डिवाइड किया था। किसने? मेगस्थनीज ने, ठीक है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए इंडिका लिखने के बाद मेगस्थनीज को, मेगस्थनीज नीज को इतिहास का, जो भारतीय इतिहास है, भारतीय इतिहास, मेगस्थनीज को भारतीय इतिहास, इतिहास का पिता कहा जाने लगा। क्या कहा जाने लगा? भारतीय इतिहास का पिता। ध्यान रखना, भारतीय इतिहास का पिता कहा गया। एक बात और ध्यान रखना है आपको, जो मेगास्थनीज महोदय हैं ये तो भारतीय इतिहास के पिता है, लेकिन हेरोडोटस, हेरोडोटस, हेरोडोटस इन्होंने हिस्टोरिका नामक पुस्तक लिखी थी। हिस्टोरिका, ठीक है, इस हिस्टोरिका नामक पुस्तक की वजह से इनको इतिहास का पिता कहा गया। क्या कहा गया? इतिहास का पिता, ठीक है। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। हो गया यहाँ तक की चीजें, मुझे लगता है कि इस क्वेश्चन से रिलेटेड जो जरूरी चीजें थे उसको मैंने आपको बता दिया, ठीक है। चलिए आगे आगे देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अश्वमेघ प्रकार के सिक्के चलाए गए। अश्वमेघ प्रकार के, अश्वमेघ प्रकार के सिक्के कौन चलाए थे भाई? अश्वमेघ टाइप्स ऑफ कॉइन्स। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि चंद्रगुप्त प्रथम ने चलवाए थे, चंद्रगुप्त प्रथम ने, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। थोड़ा सा मुझे कंफ्यूजन है, लेकिन मुझे लगता है कि चंद्रगुप्त प्रथम ने ही करवाए थे, ठीक है। चंद्रगुप्त प्रथम, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, चंद्रगुप्त प्रथम नहीं, समुद्रगुप्त ने करवाया था, समुद्रगुप्त ने करवाया था, ध्यान रखिएगा, याद आ गया, समुद्रगुप्त ने करवाया था। और समुद्रगुप्त ने प्रथम बार करवाया था, द्वितीय बार कुमारगुप्त ने करवाया था, द्वितीय बार कुमारगुप्त ने करवाया था। द्वितीय क्या करवाया था भाई? सिक्के, सिक्के बनवाए थे, सिक्के चलवाए थे। तो पहली बार जो अश्वमेघ नामक सिक्के थे ये जो है समुद्रगुप्त ने चलवाया था। दूसरी बार ये जो है कुमारगुप्त ने। कुमारगुप्त की एक बहुत बड़ी विशेषता है, इन्होंने नालंदा यूनिवर्सिटी को बनवाया था, नालंदा यूनिवर्सिटी, नालंदा यूनिवर्सिटी। और दूसरी बात, समुद्रगुप्त को हम लोग भारत के नेपोलियन के नाम से भी जानते हैं, भारत के नेपोलियन, भारत का नेपोलियन या फिर भारत के नेपोलियन के नाम से जानते हैं। नालंदा यूनिवर्सिटी को हर्ष ने सौ गांव, सौ गांव दान में दिया था, हर्ष ने सौ गांव दान में दिया था। इतने फैक्ट्स आपको जान लेना है, जरूरी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट इससे रिलेटेड है। चंद्रगुप्त प्रथम ये जो है बेसिकली गुप्त वंश का शासक था। और स्कंदगुप्त सबसे अंतिम शासक भी माना जाता है, ठीक है, कहीं कहीं पे। लेकिन अगर अंतिम शासक पूछे गुप्तों का तो विष्णुगुप्त आप बताइएगा, विष्णुगुप्त, विष्णुगुप्त बताइएगा, ठीक है ना, याद रखिएगा। और स्कंदगुप्त के समय हूणों का आक्रमण हुआ था, हूणों का आक्रमण, हूणों का आक्रमण, ठीक है। और हूणों का आक्रमण हुआ था तो बेसिकली स्कंदगुप्त ने उनको पराजित कर दिया था। तो क्वेश्चन पूछता है कि पहली बार हूणों को पराजित करने का कार्य किसने किया था, तो स्कंदगुप्त ने किया था, याद रखना है। ये पूरा डिटेल सोल्यूशन हमने दे दिया आपको, पूरा डिटेल, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, चाहे तो आप लिख सकते हैं, लिखेंगे तो ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अच्छा देखिए क्वेश्चन पूछ दिया, गुप्त राजवंश का अंतिम शासक कौन था? Who was the first rulers of the Gupta dynasties? तो आपका सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा Vishnugupta, Vishnugupta, option number D आपका सही हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, विष्णुगुप्त, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका रघुवंश काव्य महाकाव्य के लेखक कौन है? रघुवंश महाकाव्य के लेखक कौन है भाई? तो ये रघुवंश महाकाव्य के लेखक आपके हो जाएंगे कालिदास। रघुवंश भी लिखा है इन्होंने, रामचरित मानस भी लिखा है इन्होंने, रामचरित मानस, रामचरित मानस भी लिखा है। वाल्मीकि ने रामायण लिखा है, क्या लिखा है? रामायण, ठीक है। बाणभट्ट ने हर्षचरित लिखा है, हर्षचरित, बाणभट्ट ने हर्षचरित लिखा है, ठीक है। ये सब क्वेश्चन बन सकते हैं, इसलिए हमने आपको बता दिया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। चंद्रगुप्त द्वितीय का जमाता कौन था? जमाता का मतलब समझ रहे हैं आप, यहाँ पे दामाद कह सकते हैं हम, दामाद। तो आपका सही आंसर हो जाएगा रुद्रसेन द्वितीय, ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। Who was the son in law of Chandragupta? Son in law कौन था भाई? तो ये जो है आपका हो जाएगा रुद्रसेन द्वितीय। जमाता मतलब ये हो जाएगा आपका आ, दामाद, सन इन लॉ, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा, कौन सा अभिलेख लौह स्तंभ है? लौह, लौह स्तंभ। Which of the following inscriptions has been found of the iron pillars? तो आपका सही आंसर हो जाएगा मेहरौली, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर बी मेहरौली जो है वो लौह स्तंभ है। मेहरौली जो है वो क्या है? लौह स्तंभ है, याद रखना है। अच्छा देखिए एरड़ अभिलेख बहुत इंपॉर्टेंट है और ये इलाहाबाद प्रशस्ति जिसे हम लोग प्रयाग प्रशस्ति के नाम से भी जानते हैं, प्रयाग प्रशस्ति, इसको लिखा था किसने? हरिसेन ने। किसने लिखा था? हरिसेन ने, ठीक है ना। अच्छा इसमें जानकारी क्या मिली थी? गुप्त वंश की, गुप्त वंश की जानकारी मिली थी, याद रखिएगा। एरड़ अभिलेख में पहली बार सती प्रथा का, सती प्रथा का प्रूफ देखने को मिलता है, साक्ष्य देखने को मिलता है पहली बार आ, ये एरड़ अभिलेख में, ठीक है ना। चलिए अच्छा जूनागढ़ का ये रुद्रदामन से रिलेटेड है, रुद्रदामन, ठीक है ना। जूनागढ़ अभिलेख किससे रिलेटेड है? रुद्रदामन से रिलेटेड है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। किस गुप्त शासक ने, किस गुप्त शासक ने विक्रमादित्य, विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी? Which rulers of the, which rulers of the assumed the titles of Vikramaditya? तो दसवां नंबर का क्वेश्चन है, uh, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय या फिर स्कंदगुप्त। मुझे लगता है कि चंद्रगुप्त द्वितीय ने धारण किया था, ठीक है ना। दसवां नंबर का क्वेश्चन है, uh, विक्रमादित्य की उपाधि चंद्रगुप्त द्वितीय ने धारण किया था। किसने धारण किया था भाई? चंद्रगुप्त द्वितीय, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, चंद्रगुप्त द्वितीय ने ही धारण किया था, ठीक है। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका प्रयाग प्रशस्ति के अनुसार, प्रयाग प्रशस्ति के अनुसार आर्यावर्त के कितने शासकों को समुद्रगुप्त ने जड़ से उखाड़ फेंका था? According to Prayag Prashasti how many rulers Aryavarta uprooted by the Samudragupta? तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नौ, नौ लोगों को, नौ लोगों को जड़ से उखाड़ के फेंक दिया था, ये याद रखना है। ऑप्शन नंबर सी नाइन, नौ लोगों को, ठीक है। चलिए बहुत खतरनाक था। वीरसेन मंत्री था, वीरसेन मंत्री था किसका भाई? तो वीरसेन मंत्री था ये चंद्रगुप्त द्वितीय का, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी चंद्रगुप्त द्वितीय का वीरसेन मंत्री था, ठीक है। वीरसेन ये विदेश मंत्री भी था, सब कुछ था, ठीक है, अपने आप में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं।
आ, किस नाटक से, किस नाटक से ज्ञात होता है कि समुद्रगुप्त के पश्चात रामगुप्त राजा बना, ठीक है ना। तो ये आपका सही हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी, ठीक है ना। विशाखा दत्त ने ही इसे लिखा है। किसने लिखा है? विशाखा, विशाखा दत्त, ठीक है ना, विशाखा दत्त। अभिज्ञान शकुंतलम कालिदास ने, कालिदास ने अभिज्ञान शकुंतलम लिखा है, ठीक है ना। और इसको भी मालविकाग्निमित्रम भी कालिदास ने ही लिखा है, ठीक है ना। रत्नावली भी उन्होंने ही लिखा है, ठीक है ना। तो आपका सही आंसर हो जाएगा देवी चंद्रगुप्तम, ये विशाखा दत्त ने लिखा है। और विशाखा दत्त ने एक और इंपॉर्टेंट किताब लिखी है जिसे हम लोग मुद्रा राक्षस के नाम से जानते हैं, मुद्रा राक्षस, मुद्रा राक्षस, ठीक है, इसे भी विशाखा दत्त ने ही लिखा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किस गुप्त शासक ने हूणों को पराजित किया था? तो सही आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पे स्कंदगुप्त। स्कंदगुप्त ने हूणों को पराजित किया था। बी ऑप्शन सही है, बी ऑप्शन सही, स्कंदगुप्त, स्कंदगुप्त, बी ऑप्शन सही है आपका, ठीक है ना। क्या सही है? बी ऑप्शन सही। स्कंदगुप्त ने हूणों को पराजित किया था, इसके पहले अभी हम जब एक्सप्लेनेशन दिए हैं तो बताएं, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक की चीजें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। समुद्रगुप्त ने उत्तरापथ अभियान में कौन सी नीति अपनाई थी? Which policy did the Samudragupta adopt in the Uttarapatha champions? तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ग्रहण मोक्ष अनुग्रह, ग्रहण मोक्ष अनुग्रह, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। उत्तरापथ में ग्रहण मोक्ष अनुग्रह इन्होंने अपनाया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। देवकी देवी चंद्रगुप्तम के लेखक कौन है भाई? तो आपका सही आंसर हो जाएगा मुद्रा राक्षस, ओ सॉरी विशाखा दत्त, विशाखा दत्त ने इसको लिखा था। मुद्रा राक्षस भी इन्होंने ही लिखा था। देखिए हरिसेन ने ये प्रयाग प्रशस्ति लिखा था, प्रयाग प्रशस्ति, ठीक है ना। हर्ष ने, हर्ष ने लिखा था, आ, इनका नाम था प्रियदर्शिका, प्रियदर्शिका भी लिखा था। और एक नागानंद, नागानंद पुस्तक लिखी थी। कालिदास ने बेसिकली क्या लिखा था? अभिज्ञान शकुंतलम, अभिज्ञान शकुंतलम, ठीक है ना। ये कुछ पुस्तकें हैं जो आपको याद रखनी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। कुमार देवी रानी थी चंद्रगुप्त मौर्य की, चंद्रगुप्त मौर्य सॉरी चंद्रगुप्त प्रथम की, चंद्रगुप्त प्रथम की, चंद्रगुप्त प्रथम की थी कुमार देवी, लिच्छवी वंश से संबंधित थी और इन्हीं का बेटा होता है बेसिकली दूसरा समुद्रगुप्त, ठीक है ना। समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम का जो बेटा होता है समुद्रगुप्त होता है। और ये लिच्छवी वंश की राज, राजकुमारी थी जो जिनका नाम था Kumar Devi. Kumar Devi was the queens. तो आपका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे चंद्रगुप्त प्रथम की रानी थी, ठीक है ना, चंद्रगुप्त प्रथम की रानी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। किसने साकरी, साकरी उपाधि धारण की थी? तो साकरी उपाधि बेसिकली चंद्रगुप्त प्रथम ने ही उपाधि धारण की थी, साकरी, साकरी चंद्रगुप्त प्रथम ने, ठीक है ना। साकरी उपाधि जो धारण की थी चंद्रगुप्त प्रथम ने, चंद्रगुप्त प्रथम नहीं भाई, चंद्रगुप्त द्वितीय ने साकरी उपाधि जो धारण की थी वो चंद्रगुप्त द्वितीय ने धारण की थी, सॉरी सॉरी चंद्रगुप्त द्वितीय ने धारण की थी, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, चंद्रगुप्त द्वितीय ने। आवाज मेरी कम तो नहीं है भाई?
आवाज मेरी कम तो नहीं है? चलिए, मुझे लगता है आवाज कम, कम थी इसलिए हमने अपनी आवाज बढ़ा ली, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका, अरे भाई कहाँ चलेगा, हाँ यहाँ पे देखिए, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? भारत का नेपोलियन, तो भारत का नेपोलियन ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, समुद्रगुप्त को कहा जाता है। भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मिनट, तो परम भागवत की जो उपाधि धारण की गई थी ये बेसिकली चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा धारण की गई थी। इस पॉइंट्स को आपको याद रखना। चंद्रगुप्त द्वितीय को ने which whom's is the titles of the Param Bhagavat to conferred, ठीक है, तो आपका सही आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका, निम्नलिखित में से किसका एक अन्य नाम देवगुप्त था? किसका एक अन्य नाम देवगुप्त था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। चंद्रगुप्त द्वितीय का जो अन्य नाम था चंद्रगुप्त द्वितीय का वो देवगुप्त था। चलिए कुछ टेक्निकल इशू की वजह से वीडियो शायद रुक गई थी, चलिए ठीक है देखते हैं। तो यहाँ पे चंद्रगुप्त जो था, मतलब किस शासक का नाम था देवगुप्त, तो यहाँ पे चंद्रगुप्त द्वितीय का जो नाम था वो था देवगुप्त, ठीक है ना। चंद्रगुप्त द्वितीय का नाम था बेसिकली देवगुप्त, ठीक है। अब क्वेश्चन पूछ रहा है, 22 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि गुप्त राजवंश में महाराजा धीराज की उपाधि धारण करने वाला प्रथम शासक तो चंद्रगुप्त प्रथम था, जो कि पहली बार पहली बार धारण किया था, ठीक है ना। श्रीगुप्त जो था ये गुप्त वंश का एक तरीके से संपादक था और यहाँ पे समुद्रगुप्त को हम भारत का नेपोलियन के नाम से जानते हैं। चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में तो आपने बहुत कुछ पढ़ लिया, इंग्लिश में भी देख लेते हैं। Who was the first rulers hold the titles of the Maharaja Dhiraj in the Gupta dynasties, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। प्रयाग प्रशस्ति के रचनाकार कौन थे भाई? प्रयाग प्रशस्ति के रचनाकार कई बार हमने आपको बता दिया, option number C, option number C Harisena हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर सी कौन हो जाएंगे? हरिसेन, हरिसेन हो जाएंगे प्रयाग प्रशस्ति के रचनाकार, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में निम्नलिखित उपाधियों में से कौन एक समुद्रगुप्त से संबंधित थी? तो बाबू लिच्छवी दौहित्र, लिच्छवी दौहित्र, लिच्छवी दौहित्र क्यों? क्योंकि ये इनकी माता जो थी कुमार देवी, इनकी माता जो थी कुमार देवी, ये लिच्छवी वंश से संबंधित थी, लिच्छवी वंश की राजकुमारी थी, ठीक है ना। चलिए तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। इंग्लिश में भी इसको देखते रहिएगा, दोनों क्वेश्चन बाइलिंगुअल है तो देखते रहिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका, आ, अरे ये रिपीटेड क्वेश्चन हो गया क्या? निम्नलिखित में से कौन लिच्छवी दौहित्र कहा जाता है? रिपीटेड हो गया तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, समुद्रगुप्त।
ये मुझे लग रहा है रिपीटेड क्वेश्चन हो गया, कोई बात नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका फाहियान किसके समय में भारत आया था? फाहियान किसके समय में भारत आया था भाई? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में भारत आया था। फाहियान जो था एक चीनी यात्री था, किसके समय में भारत आया था? तो ये चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में भारत आया था, ये आपको याद रखना है। चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में भारत आया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन करा कि पेड़ दत्तक को किसने सौराष्ट्र की प्रांतपति बनाया था? प्रांतपति, तो आपका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, स्कंदगुप्त ने। स्कंदगुप्त ने कह रहा कि who made the Premdatta the governors of the Saurashtra, ठीक है ना। तो गवर्नर्स ऑफ द सौराष्ट्र जो थे वो बेसिकली स्कंदगुप्त के द्वारा बनाए गए थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। गुप्त मुद्रा को क्या कहा जाता था या फिर गुप्त स्वर्ण मुद्रा को क्या कहा जाता था? तो गुप्त स्वर्ण मुद्रा को बेसिकली कहा जाता था दिनार। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, गुप्त स्वर्ण मुद्रा को दिनार के नाम से जानते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। गुप्त काल में सिंचाई कर को क्या कहा जाता भाई? गुप्त काल में सिंचाई कर को विष्टि भी कहा जाता था और विदभागम भी कहा जाता था। विष्टि या फिर विदभागम, ठीक है ना, विष्टि या फिर विदभागम भी कहा जाता था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। रज्जुक कौन थे भाई? रज्जुक थे ये सब जो है मौर्य वंश में, अरे कहाँ है ऊपर चला गया भाई, नीचे आओ। चलिए मौर्य वंश में अधिकारी हुआ करते थे रज्जुक। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, officers in the Mauryan dynasty, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है भाई? भारत का नेपोलियन, तो भारत का नेपोलियन कहा जाता है आपका हुआ the called of the Napoleon of India, तो आपका सही आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त नहीं, समुद्रगुप्त, ऑप्शन नंबर डी समुद्रगुप्त, ठीक है ना। शक विजेता कहलाते हैं भाई, शक, शक विजेता, तो ये बेसिकली शक विजेता जो थे ये थे चंद्रगुप्त द्वितीय, समुद्र, एक मिनट, चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त और चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त द्वितीय ही कहलाते हैं शक विजेता बेसिकली। और थर्टी टू नंबर का क्वेश्चन है, शायद चंद्रगुप्त द्वितीय है, ठीक है, शक विजेता चंद्रगुप्त द्वितीय है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका सबसे ज्यादा सोने के सिक्के किस काल में प्रचलित हुए भाई? तो गुप्त काल में सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा ऑप्शन नंबर सी सबसे ज्यादा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। फैयान किसके शासनकाल में आया था? ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया था, ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में, ठीक है। चलिए ये कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि आपके लिए बहुत जरूरी थे, हमने आपको प्रोवाइड करा दिए। समय कम था इसलिए हमने बहुत ज़्यादा डिटेलिंग इसकी नहीं की। और आप जाइए जल्दी से तैयारी कर लीजिए, WhatsApp Group को ज्वाइन कर लीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज की क्लास में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय।